तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में, जैसा कि आप लोग थंबनेल पर देखकर समझ ही गए होंगे कि आज के इस वीडियो में बात होने वाली है wahid jama को पहचानने का सबसे आसान ट्रिक के ऊपर। मतलब क्या है आसान तरीका wahid jama जो लफ्ज़ है उसको पहचानने का। ये काफ़ी स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं कैसे पहचानें, तो आज के इस वीडियो में इसी का सल्यूशन मैं बताने वाली हूँ। उससे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि वाहिद और जमा लफ्ज़ कहते किसे हैं। हो सकता है कि आप लोग पहले से जानते हो और बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो नहीं जानते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को, समझते हैं वाहिद और जमा क्या है। वाहिद को इंग्लिश में कहा जाता है सिंगुलर और हिंदी में कहा जाता है एक वचन, यानी कि किसी भी एक चीज़ के नाम को हम लोग कहते हैं वाहिद। एक मार्कर वाहिद कहलाएगा, एक आँख, आँख को वाहिद कहेंगे, ठीक है। कोई भी एक चीज़ का नाम वाहिद कहलाएगा। और इसी का अपोजिट होता है जमा, यानी कि जमा को इंग्लिश में कहते हैं प्लूरल और हिंदी में कहा जाता है बहुवचन, यानी कि एक से ज़्यादा चीज़ों के नाम को, एक से ज़्यादा वस्तुएं के नाम को क्या कहते हैं हम लोग, जमा कहते हैं। जैसे कि एक आँख वाहिद कहलाएगा, अकेला है एक आँख तो वाहिद, और दो आँख हो गए या फिर दो से ज़्यादा आँख तो आँखें क्या कहलाएगी, जमा कहलाएंगी, ठीक है। उसी तरह एक मार्कर तो वाहिद, एक से ज़्यादा मार्कर तो क्या हो जाएगा, जमा। एक कमरा, सिर्फ मैं बोली कमरा तो कमरा हो गया वाहिद, यानी कि एक वचन। कमरा से क्या पता चल रहा है कि हाँ एक कमरा है, एक रूम है, ठीक है। तो कमरा हो गया वाहिद। और कमरे, कमरे से क्या पता चल रहा है कि एक से ज़्यादा कमरे हैं, एक से ज़्यादा रूम है, तो कमरे हो जाएगा जमा। तो यहाँ से आप लोगों के एग्ज़ाम में नो डाउट हर साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर बार पूछे जाते हैं। अब बात आती है कि वाहिद से जमा पहचानने, मतलब वाहिद से जमा जो लफ्ज़ होते हैं उनको पहचानने का तरीका क्या है, क्योंकि उर्दू में जो होता है ना वाहिद से जमा लफ्ज़ वो बिल्कुल अलग ही होता है। मैं बोल दी तस्वीर, तस्वीर का जमा यानी कि बहुवचन क्या होगा, तो हिंदी में तो आप लोग बता सकते हैं कि तस्वीर का जमा यानी कि बहुवचन होगा तस्वीरें, तस्वीर है तो एक वचन यानी कि वाहिद हो गया, और तस्वीरें हो गया क्या, जमा यानी कि बहुवचन। लेकिन उर्दू में तस्वीर का जमा तस्वीरें नहीं होता है, बल्कि तस्वीर का जमा तसावीर होता है। तो सोचिए उर्दू लैंग्वेज में wahid jama का ये जो फंडा है ना बिल्कुल मुख्तलिफ है, यानी कि अलग अलग है, ठीक है। उसी तरह कोई भी एक, मान लीजिए कोई भी एक उठा लीजिए, जैसे कि मैं बोल दी आ, कोई भी एक लफ्ज़ उठा लेते हैं तारीख़। तो तारीख़ जो है ना, तारीख़ को अगर मैं बोलूँ कि बताइए तारीख़ का जमा यानी कि बहुवचन क्या होगा, तो आप लोग कहेंगे तारीख़, तारीख़ का जमा यानी कि बहुवचन होगा तारीख़ है।
ये तो आप लोग हिंदी में बताएं, लेकिन उर्दू में तारीख़ का जमा तारीख़ें ना होकर तारीख़ का जमा तवारीख़ होता है, ठीक है। तो यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसीलिए ये जो टॉपिक है ना, ये स्टूडेंट को टफ लगने लगता है, क्योंकि इसमें wahid jama जो बनाने का जो आप यूँ कह सकते हैं फंडा है ना, जो ट्रिक है, आप यूँ कह सकते हैं तरीका है, वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसी वजह से स्टूडेंट को ये टफ लगता है। अब बात करते हैं कि wahid jama, अब मान लीजिए किसी लफ्ज़, कोई जो लफ्ज़ है वाहिद है, उसका जमा क्या होगा, इसको पहचानने का ट्रिक क्या है, अब इसके ऊपर बात कर लेते हैं। तो मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि वाहिद और जमा पहचानने का कोई भी आसान ट्रिक नहीं होता है। जी हाँ, सुन लीजिए, एक बार और सुन लीजिए। उर्दू लैंग्वेज में वाहिद से जमा पहचानने का और या फिर बनाने का कोई ट्रिक नहीं होता है, आप लोगों को याद ही करना पड़ेगा, इसका कोई और उपाय नहीं है। तो अब आप लोग कहेंगे कि मैम आप तो बता दी कि हाँ वाहिद से जमा जो लफ्ज़ है उस बनाने का या फिर wahid jama पहचानने का कोई ट्रिक नहीं होता है, तो क्या इस दुनिया में जितने भी wahid jama लफ्ज़ हैं उनको हमें याद करना पड़ेगा? तो मेरा जवाब होगा जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इतना मेहनत मैं आप लोगों को करने दूंगी, ऐसा हो सकता है? तो फिर मैं किस लिए हूँ? सुनिए, इस दुनिया में जितने भी wahid jama लफ्ज़ हैं ना, उसको आप लोगों को याद करने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए तो आज मैं मेहनत की हूँ, दिन रात बैठकर जितना भी मतलब आप लोग के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में जितना भी wahid jama टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं, जितना भी उन सभी को इकट्ठा की, उसके बाद से कौन-कौन से क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं wahid jama से रिलेटेड, वो हर एक टॉपिक को इकट्ठा की, मतलब हर एक क्वेश्चन को इकट्ठा की। उसके बाद से कौन-कौन से आप लोगों के एग्जाम में पूछने के चांसेस हैं wahid jama लफ्ज़, उसको भी इकट्ठा की। मतलब आप यूँ कह सकते हैं सभी तरह के wahid jama लफ्ज़ों को इकट्ठा करके मैं तैयार की, लिखी एकदम मेहनत करके, मतलब सभी तरह के wahid jama लफ्ज़ों को मैं एक जगह इकट्ठा करके लिख कर और रखी हुई हूँ। कुछ बोर्ड पर लिखी हूँ और कुछ बाकी भी है, और उसी को मैं आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बता देने वाली हूँ। और समझिए कि इस एक वीडियो में जितना भी wahid jama लफ्ज़ आप लोगों को कराऊंगी, जितना भी बताऊंगी, अगर इसको याद कर लेते हैं ना, देन इससे बाहर आप लोगों के एग्ज़ाम में कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछेगा। इससे बाहर wahid jama से क्वेश्चन आ ही नहीं सकता है। जितना भी wahid jama है जो इम्पॉर्टेंट है आप लोग के एग्ज़ाम में पूछे गए हैं बार बार और पूछे जा सकते हैं, जितने भी इम्पॉर्टेंट है wahid jama लफ्ज़, उसको आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट बता देने वाली हूँ, हर एक wahid jama लफ्ज़ को, जो कि मस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो ऐसा नहीं है अब आप लोग टेंशन फ्री हो जाइए, इस दुनिया के सभी wahid jama लफ्ज़ों को आप लोग को याद करने की ज़रूरत नहीं है। जो कि इम्पॉर्टेंट है, जिसको मैं एक जगह बैठकर दिन रात मेहनत करके इकट्ठा की हूँ, ठीक है, और उसके बाद से इकट्ठा करने के बाद आज के इस वीडियो में बोर्ड पर भी कुछ कच लिखी हूँ और उसके बाद से और भी है बचा हुआ है, तो मैं बोर्ड को मिटाऊंगी और फिर दोबारा बोर्ड पर लिखूंगी, मतलब जितना भी इम्पॉर्टेंट wahid jama है ना वो मैं आप लोगों को करा दे देने वाली हूँ। समझ जाइए कि आज के इस वीडियो में टोटल wahid jama कंप्लीट, इससे बाहर। अब इस वीडियो को भले हो सकता है कि ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो, मैं तो कोशिश करूँगी कि शॉर्ट में ही सब कुछ बता दूँ, मतलब समय कम लगे और ज़्यादा आप लोग नॉलेज गेन कर पाए। लेकिन इस एक वीडियो में आप लोग टोटल, मतलब इस एक वीडियो को देखने के बाद आप लोगों के अंदर से wahid jama का जो टेंशन है ना वो ख़त्म हो जाना चाहिए, क्योंकि जो भी आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछेगा इसी में से पूछेगा, इससे बाहर और कहीं से भी नहीं पूछेगा। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और देखिए आप लोग जैसा कि देख सकते हैं मैं बोर्ड पर कुछ wahid jama लफ्ज़ों को लिख दी हूँ। इसको आप लोगों को और कुछ नहीं करना है, याद कर लेना है। अब बहुत सारे स्टूडेंट हैं, मैं जानती हूँ गाँव देहात में क्या बोला जाता है, अस्कत बोला जाता है, उनके अंदर आलसीपना आ जाता है, अस्कत आ जाता है, अस्कत लगता है उनको याद करने में, क्या करूं, इतना सारा लफ्ज़ एक साथ देखकर वो तो चौंक ही जाते हैं, डर ही जाते हैं, ओ my God इतना याद करना पड़ेगा। देखिए डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं ये बोल रही हूँ कि वैसे तो मैं आप लोगों को पढ़कर स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बताऊँगी, आप लोग टेंशन फ्री रहिए और याद आप लोगों को याद करने की टेंशन नहीं लेनी है, आप लोगों को याद हो जाएगा, मैं बोल रही हूँ ना। इसको आप लोगों को क्या करना है, जितना भी मैं बोर्ड पर लिखी हूँ स्टार्टिंग से लेकर अंत तक आप लोगों को मात्र पाँच नहीं तो छः बार इसको पढ़ लेना है, ठीक है। उसके बाद से ठीक दो तीन दिन के बाद दोबारा आप लोग इसको पढ़ेंगे, पाँच नहीं तो छः बार, पाँच ही बार ले लेते हैं, पाँच ही बार पढ़िएगा, ठीक है। अभी आप लोग टेंशन फ्री रहिए, स्क्रीनशॉट लेने का मैं मौका दूंगी, एकदम बेहतरीन ढंग से आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा और पाँच बार कम से कम ज़रूर पढ़िएगा, पाँच बार स्टार्टिंग से लेकर अंत तक हर एक लफ्ज़ को आप लोग को पढ़ना है पाँच बार, ठीक है। उसके बाद जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, दो तीन दिन रुक जाइएगा, तीन दिन के बाद आप फिर दोबारा इसको पढ़िएगा पाँच बार, फिर तीन दिन के बाद दोबारा इसको पाँच बार पढ़िएगा। इससे फ़ायदा क्या होगा मैं आप लोगों को बताऊंगी वीडियो के लास्ट में, लास्ट तक बने रहिएगा। अभी चलिए जितने भी wahid jama लफ्ज़ मैं लिखी हूँ इसको पढ़कर बता देती हूँ। चलिए आप लोग हमारे साथ पढ़िए और ध्यान दीजिए और लफ्ज़ों को समझिए, किस लफ्ज़ का क्या, कौन सा लफ्ज़ वाहिद है और कौन सा लफ्ज़ जमा है और किस तरह बना है, ठीक है। देखिए ये जितने भी है ना, जैसा कि मैं लिख दी हूँ यहाँ पर वाहिद और जमा, यानी कि सबसे पहले वाहिद लिखा हुआ है उसके बाद से जमा है, ठीक है। चलिए सबसे पहला लफ्ज़ है अंसुर। अंसुर एक वाहिद है, ठीक है। अंसुर का मतलब आप यूँ कह सकते हैं तत्व। तो अंसुर एक वाहिद लफ्ज़ है, यानी कि एक वचन है, इसका जमा होता है अनासिर, अंसुर का अनासिर। दौर का अदवार, देखिए दौर मतलब काल होता है, दौर, दौर का, दौर क्या है, एक वाहिद है यानी कि एक वचन है, सिंगुलर है, और इसका जमा यानी कि बहुवचन हो जाएगा अदवार। उसी तरह मरहला का हो जाएगा मराहिल, मरहला का क्या हो जाएगा, मराहिल। बाब का अबवाब यानी कि बाब एक वाहिद लफ्ज़ है और इसका जमा क्या हो जाएगा, अबवाब। अब देखिए यहाँ पर हाल का, हाल एक वाहिद लफ्ज़ है यानी कि एक वचन है और इसका जमा हो जाएगा अहवाल। अब देखिए आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछा था कि हाल का जमा मंदरजा ज़ैल में से कौन है, और नीचे चार ऑप्शन दिया गया था। ऑप्शन ए में था हालत, बी में था अहवाल, सी में था हालात और डी में था हालातें। अब बताइए यहाँ पर जो स्टूडेंट हाल का अहवाल और हालत का हालात याद किए होंगे, यहाँ पर भटकने वाला जो है ना, स्टूडेंट को गुमराह करने वाला ऑप्शन दिया गया था। बहुत सारे स्टूडेंट जो है ना हाल का, हाल का जमा हालात लगा कर आए थे, क्योंकि मिलता जुलता है, हाल और हालात मिलते जुलते हैं, ऐसा लग रहा है कि हाल का जमा यानी कि बहुवचन हालात ही है। और बहुत सारे स्टूडेंट हाल का जमा यानी कि बहुवचन क्या लगा कर आए थे, हालात, और उन सभी स्टूडेंट का गलत हुआ। क्यों? क्योंकि हाल का जमा होगा अहवाल, हाल और हालात में अंतर है। हाल का जमा होता है अहवाल और हालत का जमा होता है हालात। याद रखिएगा, हाल का जमा अहवाल और हालत का जमा हालात, ये दोनों एक दूसरे के अलग अलग है, मतलब हा-, हाल अलग है लफ्ज़ और हालत अलग है, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पर आप लोगों को गुमराह होने की ज़रूरत नहीं है और कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछता है कि हालत का जमा क्या होगा, तो आप गलती से अहवाल मत लगा दीजिएगा, ये नहीं समझ लीजिएगा कि हाल का पूछा है, हाल का तो अहवाल होता है। तो इसमें आप लोग को कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ध्यान से यहाँ पर समझ कर और एकदम याद कर लीजिए, हाल का अहवाल और हालात का हालत का और हालात, ठीक है। देखिए अगर इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ दे कि हालात का, हालात एक जमा लफ्ज़ है, हालात का वाहिद क्या होगा, हालात का वाहिद क्या होगा, ऑप्शन में दिया रहेगा हाल और बी में दिया रहेगा हालत और सी में दिया रहेगा अहवाल और डी में कुछ और दे दिया रहेगा। तो ध्यान से देख लीजिएगा, हालात का पूछ रहा है ना, तो हालात का वाहिद यानी कि एक वचन होगा हालत। तो जिस भी ऑप्शन में हालत दिखाई देना उसको टिक कीजिएगा, ये नहीं कि हाल टिक करके चले आए, इस तरह आप लोगों को नहीं करना, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये छोटी छोटी चीज़ों को आप लोगों को ध्यान में रखना होगा, यहीं से आप लोग के हाथ से यूँ ही एक दो नंबर छूटते रहते हैं और यही आगे जाकर बड़ा रूप ले लेते हैं। इस तरह छोटी छोटी गलती करेंगे तो ढेर सारी गलती करेंगे, इसी तरह आप लोगों का दस पंद्रह नंबर कट जाएगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ों पर आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मसला एक वाहिद लफ्ज़ है और इसका जमा होगा मसाइल। सिन्फ़ एक वाहिद है और इसका जमा यानी कि बहुवचन प्लूरल होगा असनाफ। गैर एक वाहिद लफ्ज़ है और इसका जमा होगा अग़यार। शख्स का अशखास, शख्स का अशखास। दवा का अदविया, मुसीबत का मसाइब। याद रखिएगा मुसीबत का मुसीबतें नहीं होगा, मुसीबत का मसाइब होगा जमा, ठीक है। अदब का आदाब, अदब का आदाब। इस्लाह का इस्लाहात, इस्तिलाह का इस्तिलाहात। देखिए इस्लाह और इस्तिलाह ये दोनों में अंतर है, इस्लाह का इस्लाहात और इस्तिलाह का इस्तिलाहात, ठीक है। असर का, असर का असरात भी होता है और आसार भी होता है, ये याद रखिएगा। अगर ऑप्शन में दे आसार तो आसार टिक करना है, अगर ऑप्शन में दे असरात तो असरात टिक कर देना है। लेकिन अगर दोनों ऑप्शन में दे दे, ऑप्शन ए में असरात, ऑप्शन बी में आसार और, और ऑप्शन सी में ए और बी दोनों, तो ऑप्शन नंबर सी लगाइएगा, ए और बी दोनों, क्योंकि असर का ये दोनों जमा होता है, असरात भी और आसार भी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आखिर का जमा यानी कि बहुवचन होता है अवाखिर। अकरब का अकारब, अव्वल का अवाइल, याद रखिएगा अव्वल का अवाइल। आयत का आयात, बरक का बरोक, ठीक है, बरोक, बरकत का बरकात, असल का असूल, बदन का अबदान, ठीक है। बेगम का बेगमात, बेगम यानी कि वाइफ, ठीक है, बेगम है वाहिद हो गया, लेकिन बेगमात बहुत सारी बेगमें हैं तो उसको एक साथ क्या कहा जाएगा, बेगमात, तो बेगम का बेगमात। तारीख़ का तवारीख़, तसनीफ़ का तसानीफ़ होता है और तजवीज़ का तजावीज़, और उसी तरह तस्वीर का तसावीर। देखिए तजवीज़ का तजावीज़ हो रहा है ना, इसी तरह तस्वीर का होता है तसावीर, ठीक है। तहकीक का तहकीकात, तसव्वुर का तस, तसव्वुरात। ध्यान रहे यहाँ पर इसी वजह से दोनों एक साथ लिखी हूँ, तसव्वुर और तस्वीर दोनों में अंतर है। तसव्वुर किसे कहते हैं, इमेजिनेशन को, ठीक है, और तस्वीर किसे कहते हैं, इमेज को, फोटो को कहते हैं तस्वीर, ठीक है, प्रतिबिंब आप यूँ कह सकते हैं। तो तस्वीर अलग है, तस, तसव्वुर अलग है और तस्वीर अलग है, दोनों में अंतर है। इसीलिए तसव्वुर, तसव्वुर का मतलब क्या होता है, इमेजिनेशन, ठीक है। तो इसका जो जमा होता है ना प्लूरल, वो होता है तसव्वुरात, तसव्वुर का तसव्वुरात, और लेकिन तस्वीर का तसावीर, याद रखिएगा। तसव्वुर यानी कि इमेजिनेशन, तसव्वुर का जमा क्या होगा प्लूरल, याद रखिएगा तसव्वुरात, लेकिन तस्वीर का, तस्वीर का जमा होगा तसावीर, तसव्वुर का तसव्वुरात, तस्वीर का तसावीर, ठीक है। जाहिल का जोहला, बहस का बहूस या फिर मुबाहिस, ठीक है। तकरीर का तकारीर, फ़र्ज़ का फ़राइज़, ये क्वेश्चन पूछा गया था।
अभी जो आप लोगों का अब तो नया नियम आ गया है ना, मंथली एग्जामिनेशन हो रहा है, सितंबर का हुआ था, सितंबर 2023 का, तो वहाँ पर यही क्वेश्चन पूछा है कि फ़राइज़ का वाहिद क्या होगा। क्वेश्चन क्या पूछा गया था, फ़राइज़ का मंदरजा ज़ैल में से वाहिद कौन है। तो फ़राइज़ तो एक जमा है, इसका वाहिद क्या होगा, फ़र्ज़। तो याद रखिएगा फ़र्ज़ का जमा फ़राइज़ होता है या फिर फ़राइज़ का वाहिद फ़र्ज़ होता है, ठीक है। एक फ़र्ज़ अगर आप लोग अदा कर रहे हैं तो वो हो गया फ़र्ज़, क्या हो गया, वाहिद। और ढेर सारे फ़र्ज़ एक साथ अदा कर रहे हैं देन उसको क्या कहें, एक बहुत सारे फ़र्ज़ को एक से ज़्यादा फ़र्ज़ अगर आप लोग अदा कर रहे हैं देन उसको कहा जाएगा फ़राइज़, ठीक है। यहाँ पर बिंदु नुक्ता मैं देना भूल गई हूँ, चलिए मैं दे दी वापस। फ़लक का अफलाक, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है आप लोग के एग्ज़ाम में। देखिए इसमें से कुछ कुछ ऐसे जो, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, हर एक आप लोगों के एग्ज़ाम में जितने भी क्वेश्चन wahid jama से पूछे गए हैं ना, वो हर एक wahid jama लफ्ज़ को मैं डाल दी उसमें। देखिए हालत का भी पूछा गया है, हाल का भी पूछा गया है, यहाँ तक कि मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ शख्स का और गैर का भी पूछा गया है, ठीक है, इस्तिलाह का भी पूछा गया है, इसके और भी बता दे रही हूँ मैं। और जैसा कि मैं बताई तसव्वुर और तस्वीर, इससे भी क्वेश्चन पूछा गया था। फ़र्ज़ का भी मैं बताई कि फ़राइज़ का वाहिद, इस तरह से क्वेश्चन पूछा था कि मंदरजा ज़ैल में से फ़राइज़ का वाहिद कौन है, तो फ़र्ज़। और फ़लक का भी पूछा गया है, फ़लाक। तफसील, तफसील का जमा क्या होगा, तफासील। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है तभी मैं आप लोगों को करा रही हूँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तदबीर, तदबीर का तदाबीर। वैसे अगर आप लोगों को समझ में आ रहा है ना तो आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करें और शेयर कर दें जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोगों का भला हो, सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तदबीर का क्या होगा, तदाबीर। तर्जुमा का तराजिम, तोहफ़ा का तहाइफ, जिन का जिन्नात, तफसीर का तफासिर, जिन्स का अजनास, जिस्म का अजसाम। देखिए जिन्स का अजनास और जिस्म का अजसाम, जिस्म मतलब बदन, बदन और जिस्म का क्या होगा, जमा अजसाम। जौहर का जवाहर, बैत का बियूत, दीन का अध्ययन, कौल का अकवाल, मकसद का मकासिद, फ़िक्र का अफकार, सिफत का सिफात, किताब का किताबें नहीं होगा, किताब का कुतुब होगा, ठीक है। दलील का दलाइल, मुल्क का मुलूक, गर्ज़ का अगराज़, कब्र का कुबूर, कैद का क्यूद, दुआ का अदरिया, ज़िद का अजदाद, लफ्ज़ का अल्फाज, ख़ास का ख्वास। लफ्ज़ एक वाहिद है लफ्ज़, और इसका जमा क्या होगा, एक साथ बहुत सारे लफ्ज़ आ गए हैं तो इकट्ठे में क्या कहेंगे, अल्फाज कहेंगे, यानी कि लफ्ज़ का जमा बहुवचन होता है अल्फाज। ख़ास का ख्वास, हर्फ का हरूफ, तकदीर का तकादीर, अलम का आलाम, ऐब का अयूब। तो ये है कुछ अल्फाज जो कि वाहिद से जमा मैं बनाकर लिख दी थी। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को बता दूँ कि क्यों मैं बोली कि स्टार्टिंग से लेकर अंत तक आप लोग ज़रूर पांच बार पढ़िएगा।
और हर दो तीन दिन के बाद मतलब अल्टरनेट करके आप लोगों को पाँच बार इसको पढ़ना है। मैं इसलिए बोली ना क्योंकि हो सकता है कि अभी आप लोग स्टार्टिंग में पहली बार इसको पढ़े होंगे तो आप लोगों को इसमें से कुछ काच तीन चार लफ्ज़ याद हो गए होंगे, जैसे कि हाल का अहवाल याद हो गया होगा, हालत का हालात याद हो गया होगा। आप लोग अपने दिल से बताइएगा आप लोगों को याद हुआ है कि नहीं। हाल का अहवाल याद हो गया होगा, हालत का हालात याद हो गया होगा, ठीक है। इसमें से कुछ कुछ ऐसे लफ्ज़ हैं जो याद हो गए होंगे, जैसे कि बेगम का बेगमात याद हो गया होगा, तसव्वुर का तसव्वुरात और तस्वीर का तसावीर याद हो गया होगा, फ़र्ज़ का फ़राइज़ याद हो गया होगा, तोहफ़ा का तहाइफ़ याद हो गया होगा, ठीक है। तो इसमें से कुछ कुछ है, पहले एक ही बार आप लोग पढ़े तो इसमें से लगभग मतलब आप ये कह सकते हैं कम से कम सात आठ लफ्ज़ तो आप लोग को याद हो गए होंगे। अब इसी तरह आप लोग को पांच बार पढ़ना है तो इसमें से कुछ कुछ ऐसे लफ्ज़ हैं जो कि आप लोग के माइंड में ऑटोमेटिकली फिट हो जाएंगे। और फिर दो तीन दिन के बाद फिर से आप लोग इसको पांच बार पढ़ेंगे ना, फिर से पांच बार पढ़ेंगे तो उसी चीज़ को आप लोग दोबारा रिपीट करेंगे पांच बार पढ़कर, तो फिर आप लोगों के माइंड में दोबारा रिवीजन हो जाएगा। इससे होगा ये कि अगर आप लोगों के एग्ज़ाम में ये याद भी नहीं हो पाता है ना आप लोगों को, और इससे इसमें से क्वेश्चन आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछ भी देता है, तो आप लोगों को एक अंदाज़ा मिल जाएगा कि हाँ इसका ये हो सकता है, ये तो नहीं हो सकता है। मान लीजिए अगर पूछ दिया कि इसमें से कोई भी एक उठा लेते हैं बरकत, बरकत का जमा क्या होगा, और मान लीजिए ऑप्शन ए में दे देगा बरकतें, बी में दे देगा बरकतों, सी में दे देगा बरकात और डी में दे देगा बरकती, जो भी हो। तो आप लोग एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हाँ बरकत का जमा हम लोग बरकतें तो नहीं पढ़े हैं, बरकत का जमा बरकतों भी नहीं पढ़े हैं, हाँ बरकत का जमा बरकात हो सकता है। तो इस तरह आप लोग भले ही आप लोगों को याद ना हो पाए, लेकिन वो चीज़ें माइंड में ऐसे बोला जाता है तस्वीर की तरह छप जाना, उस तरह आप लोग के माइंड में छप जाएगा और आप एक तरह से इमेजिन कर सकते हैं, एक तरह से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन से लफ्ज़ का क्या जमा होगा, कौन से वाहिद का जमा क्या होगा, ठीक है। तो आप लोग यूँ कह सकते हैं कि हाँ बरकत का जमा बरकात हो सकता है, बरकात, जी हम बरकात पढ़े हैं, इसका मतलब option number C is the right answer. इस तरह आप लोग, ऐसे होता है ना कि मान लीजिए आप किसी जगह पर गए हों घूमने के लिए, वहाँ पर खूब घूमे, खूब खेले, खूब मस्ती किए और उसके बाद से कुछ दिन रहने के बाद वापस चले आए दूसरे जगह, और फिर दस साल के बाद वहाँ पर गए, तो दस साल के बाद जब वहाँ पर जाते हैं तो आप लोगों को कुछ काच अंदाज़ा मिलेगा ना कि हाँ हम ये मतलब ये जगह को देखे हैं, ठीक है, ये यहाँ पर था, ये यहाँ पर था, कुछ कुछ अंदाज़ा मिलता है, याद आता है कि हाँ हम यहाँ पर आए थे, यहाँ पर आए थे, यहाँ गए थे। बिल्कुल उसी तरह, बिल्कुल वही बात, वही फंडा मैं आप लोगों को समझाना चाहती हूँ यहाँ पर कि अगर आप लोग इसको पाँच छः बार पढ़ेंगे ना और हर दो तीन दिन के बाद अल्टरनेट करके अगर आप लोग पाँच बार पढ़ते हैं तो चीज़ें इसी wahid jama लफ्ज़ को आप अगर आप लोग बार बार रिपीट करेंगे तो आप लोग को हो सकता है कि याद ना हो, अगर याद हो जाता है तो और बेहतर है, बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं याद हो पाता है तो आप लोग एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हाँ इस लफ्ज़ का जमा ये होगा, इस लफ्ज़ का वाहिद ये होगा। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब मैं बोर्ड मिटाती हूँ और कुछ और भी लफ्ज़ बचे हुए हैं उसको मैं बोर्ड पर लिखकर आप लोगों को समझाती हूँ। यहाँ तक फटाफट ले लीजिए स्क्रीनशॉट और आप लोगों को हर जिस तरह मैं आप लोगों को बताई हूँ आप लोग इसको होमवर्क ही समझ लीजिए। आप लोगों को होमवर्क पूरा करना है, यानी कि हर दो तीन दिन के बाद इसको पाँच बार ज़रूर पढ़ना है, ठीक है। ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए फाइनली मैं फिर से बोर्ड पर लिख दी हूँ और मैं पढ़ देती हूँ। पहले आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो I hope आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। चलिए मैं पढ़ देती हूँ और आप लोग सुनिएगा ध्यान से कौन सा लफ्ज़ वाहिद है और उसका जमा क्या है। देखिए इल्म है, इल्म का उलूम। अभी मैं इसके पहला बोर्ड मिटाने से पहले मैं लिखी थी अलम, अलम का था आलाम, लेकिन यहाँ पर क्या है इल्म, इल्म का होगा उलूम, ठीक है। नूर का अनवार, तदबीर का तदाबीर, तदबीर वाहिद लफ्ज़ है, तदाबीर जमा लफ्ज़ हो गया। देखिए मुल्क, मुल्क मतलब देश, मुल्क का मुल्क जो है एक वाहिद लफ्ज़ था और उसका जमा क्या बताई थी अभी बोर्ड मिटाने से पहले, मुल्क का मुलूक, ठीक है, यानी कि एक सा एक देश हो गया तो मुल्क मतलब वाहिद, और एक से ज़्यादा मुल्क है तो मुलूक। लेकिन यहाँ पर क्या है मलक है, याद रखिएगा ये मलक, मीम के ऊपर क्या है ज़बर, तो मलक का जमा होगा यानी कि बहुवचन मलाइक। मर्ज़ का अमराज, मर्ज हो गया वाहिद लफ्ज़ और इसका जमा यानी कि बहुवचन हो गया अमराज। किस्सा का कसस, इसी तरह हिस्सा का हसस होगा, किस्सा का जब कसस हो रहा है तो हिस्सा का हसस होगा, याद रखना है, ठीक है। खबर का अखबार, रस, रसम का रसूम, रसम का रसूम, शर्त रूह का अरवाह, शर्त का शराइत, रसम का रसूम, रूह का अरवाह, रूह वाहिद है और अरवाह हो गया क्या जमा लफ्ज़, शर्त वाहिद लफ्ज़ हो गया और शराइत, ढेर सारे शर्त एक साथ, ढेर सारे शर्त हों तो उनको इकट्ठे में क्या कहा जाएगा शराइत, यानी कि शर्त का जमा हो गया शराइत। अब देखिए यहाँ पर मिलिक है, मुल्क मलक और मिल्क, ये याद रखिएगा। मुल्क का, मुल्क का जमा मुलूक और मलक का जमा मलाइक, और यहाँ पर मिल्क है तो मिल्क का जमा क्या होगा इमलाक, मीम के नीचे ज़ेर है ये तो मिल्क पढ़ाएगा, मिल्क का जमा क्या होगा इमलाक। हक का हुकूक, हक का जमा यानी कि बहुवचन हुकूक, ज़रिया का जमा हो जाएगा ज़राए, अकीदा का जमा हो जाएगा अकायद, ख़याल का जमा हो जाएगा ख़यालात, और इससे भी डबल बना देते हैं हम लोग क्या ख़यालातें, ठीक है। तो वो मैं आप लोगों को बताऊंगी, जब जमा का भी एक बार और जमा बना दिया जाता है वो मैं आप लोगों को अलग से बता दूंगी उसको क्या कहते हैं। फ़िलहाल हम लोग यहाँ पर समझते हैं वस्फ़ का औसाफ़, नबी का अम्बिया, वक्त का औकात, लतीफ़ा का जमा हो जाएगा लताइफ़, हद का जमा यानी कि बहुवचन हुदूद, नजम का जमा नुजूम, दफ्तर का दफातर, हिस्सा का हसस, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई थी, किस्सा का जब जमा कसस हो रहा है तो हिस्सा का हसस। फ़न मतलब आर्ट यानी कि कला होता है, फ़न का फ़नून, रसाला का रसाइल, खिदमत का खिदमात, फ़ायदा का फ़वाइद, महफ़िल का महाफिल, ठीक है। खुसूसियत का खुसूसियात, खुसूसियत अगर किसी इंसान में कोई एक खुसूसियत है, एक विशेषता है तो वो क्या हो जाएगा, वाहिद। लेकिन अगर आप किसी इंसान में बहुत ज़्यादा खुसूसियत देख लिए, बहुत सारी विशेषताओं को देख लिए, तो आप लोग क्या कहेंगे कि उसमें खुसूसियात की कोई कमी नहीं है, यानी कि उसमें ढेर सारे खुसूसियात, ढेर सारी विशेषताएं हैं, ठीक है। तो खुसूसियत एक वचन और खुसूसियात बहुवचन यानी कि जमा। असल का उसूल, वली का औलिया, आम का अवाम, फ़ेल का अफ़आल, मंदिर का मनादिर, मंदिर का मनादिर, हदीस का अहादीस, हरकत का हरकात, ख़ातून का ख़वातीन। आप लोग सुने भी होंगे, जितने भी ख़वातीन यहाँ पर मौजूद हैं तकरीर करते हुए या फिर कभी भी आप लोग सुने होंगे तो आप लोग को पता होगा कि हाँ ख़ातून का ख़वातीन जमा होता है, इसको तो याद करने की ज़रूरत ही नहीं है। ज़िक्र का अज़कार होगा, नतीजा का नताइज होगा, ये भी आप लोगों को याद होगा। कुछ कुछ ऐसे लफ्ज़ हैं जो आप लोगों को पहले से ही याद होगा। मकतूब का मकातीब होगा, गरीब का गुरबा, बूढ़े लोग, बूढ़े बुज़ुर्ग लोगों को आप लोग सुने होंगे बोलते हैं कि गरीब गुरबा इंसान है, दे दिया जाता है, तो गरीब गुरबा, सोचिए कि वो wahid jama एक साथ ही बोलते हैं गरीब गुरबा। गरीब का जमा क्या होगा, गुरबा, बहुवचन गुरबा होगा। तो गरीब का गुरबा, खलीफा का खलफा, जवान का जवानान, सबब का असबाब, परिंदा का परिंदगान, और उसी तरह आवारा का आवारगान होगा, ठीक है। और मस्जिद का मसाजिद, देखिए मस मंदिर का मनादिर तो मस्जिद का मसाज मसाजिद, ठीक है। शक का शुकूक, वजह का वजूह, उस्ताद का असातज़ा, उस्ताद यानी कि टीचर, और इसका जमा क्या होगा, असातज़ा, ठीक है। ख़त का ख़ुतूत, गलत का अक़लात, सिफ़त का सफ़ात, ख़ता का क़तात, सदर का सुदूर, किस्म का अक़साम। देखिए जिस्म था तो जिस्म का अजसाम हो रहा था, तो यहाँ पर क्या है, किस्म है, तो किस्म का अक़साम होगा, है ना। तो ये जितने भी लफ्ज़ हैं जो एक जैसे प्रोनाउंस किए जाते हैं ना, एक जैसे तलफ़्फ़ुज़ में आते हैं, एक जैसे प्रोनाउंस होते हैं, तो उस तरह के लफ्ज़ का जो जमा भी होता है ना वो एक ही होता है। जैसे कि जिस्म और किस्म दोनों एक ही जैसा, एक ही जैसे दोनों का प्रोनाउंसिएशन है, उच्चारण है एक ही जैसा, जिस्म और किस्म। तो जिस्म का जब अजसाम होगा तो किस्म का भी तो अक़साम होगा ना। तो इस तरीके को आप लोग अपना कर और याद रख सकते हैं, ठीक है। तो किस्म का अक़साम हो गया जमा, शायर का शुअरा हो गया, मर्तबा का मरातिब हो गया, मज़मून का मज़ामीन हो गया, दीवान का दवावीन हो गया, पैगाम का पैगामात हो गया, शहीद का शुहदा हो गया, करीब का अकरब हो गया, अफ उफ़ुक का क्या हो गया, आफाक, मंजिल का मनाजिल, मंजिल वाहिद है यानी कि एक वचन है, इसका बहुवचन क्या होगा, मनाजिल। रस, रसूल, रसूल वाहिद लफ्ज़ और इसका जमा क्या होगा, रसूल।
रसूल और रसूल, रसूल और रसूल, रसूल और रसूल में फ़र्क है। रसूल हो गया वाहिद और रसूल हो गया जमा, wahid jama, रसूल और रसूल, ठीक है। शजर का अशजार, तायर का तियूर, आलिम का उलमा, आलिम का उलमा, इल्म का उलूम और अलम का अलाम, ये तीनों एक साथ याद रखिएगा, ठीक है। हाकिम का हुकाम, काफिर का कफ़ार, अदीब का अदबा और आफत का आफात, उन्वान का अनावीन, आशिक का अशाक, हाजिर का हाज़रीन, रब का अरबाब, खुदा का खुदायान, ये सब वाहिद लफ्ज़ का जमा है, ठीक है। सफ़र का जमा हो जाएगा असफ़ार, सतर का जमा हो जाएगा सुतूर, गम का गुमूम, फ़तह का फुतूह, फ़तह का जमा फुतूह, फ़र्द का जमा अफराद, फ़ौज का जमा अफवाज, ठीक है। देखिए मार्कर भी नहीं चल रहा है। कलब का जमा क्या होगा? कुलूब, लाजिम का लवाजिम, काफ़िया का जमा होगा कवाफ़ी, मिस्कीन का जमा होगा मसाकीन और मदरसा का जमा होगा मदारिस, मशरिक़ का जमा होगा मशारिक, मगरिब का जमा होगा मगारिब। देखिए जब मशरिक़ का जमा मशारिक हो रहा है तो मगरिब का जमा ऑब्वियसली बात है कि मगारिब होगा। और मुमकिन का जमा मुमकिनात, ठीक है, और मौज का जमा अमवाज, नकल का जमा नकूल, नेमत का जमा नीम और नुक्ता का जमा नकात, ठीक है। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा और आप लोग ज़रूर इसको हर दो तीन दिन के बाद अगर पांच बार पढ़ेंगे तो मुझे पूरा, मैं पूर्ण विश्वास के साथ कहती हूँ कि आप लोगों को टोटल आप लोग के माइंड में फिट हो जाएगा ये सारा wahid jama लफ्ज़। चलिए अगर इतना याद कर लेते हैं, इतना काम कर लेते हैं, then आप लोगों को wahid jama को लेकर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो भी आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे क्वेश्चन wahid jama से, वो इसी टॉपिक जो भी मैं wahid jama कराई हूँ आज के इस वीडियो में, आज के इस वीडियो से ही पूछे जाएंगे। और हो सकेगा तो जिस दिन आप लोगों का एग्ज़ाम है ना, उसके एक दिन पहले या फिर आप लोगों के एग्ज़ाम के जस्ट एक घंटा पहले ये वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा, क्योंकि इसी में से आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। स्क्रीनशॉट तो आप लोग ले ही लिए होंगे और वीडियो अच्छा लगा है, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया है तो लाइक ज़रूर कर दे, अभी तक लाइक नहीं किया तो शेयर कर दे दबा कर, इसी बात पर शेयर हो जाए अगर समझ में आया है तो, ताकि सभी लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों का भला हो। तो अभी तक आप लोग शेयर नहीं किए हैं तो बड़ा शेयर कर दे, जितने भी आप लोग के कॉन्टैक्ट में लोग हैं, आप लोग जितने भी छोटे बड़े भाई बहन रिश्तेदार वगैरह जितने भी हैं, चारों तरफ शेयर कर दे। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो ना, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।